तो आज बात करूंगा वैंप आफ दा हाउस भाई बिग बास हाउस में जो है दो वैंप है और उस वैंप को लेकर के ही बात करने का मन कर रहा है पता नहीं क्यों जब पूजा भट का टाइम आएगा और बहुत ही प्यार और इजट के साथ इस घर से निश्कासित की जाएंगी मतलब जबरदस्ती नहीं ये बोल करके निश्कासित किया जाएगा कि पूजा यू वर प्लेइंग वेल बट जन्ता की वोटो की कमी के वज़े से आपको घर से बाहर आना पड़ेगा और पूजा बोलेगी और मैं इतने दिन इस घर के अंदर रह पाई हूँ ये मेरा सौब आग गए है मैं इन लोगों से इतना कुछ सिखी हूँ हर एक लोगों ने बहुत अलग तरह से बहुत अलग अलग चीज़त सिखाई है मैं लाइफ टाइम जो है अपने साथ में ये चीज़ को ले करके जाऊंगी और God bless you guys God bless you कुछ ऐसे ही बहुत ही प्यार से घर से बाहर आएंगे ऐसा मुझे feeling आ रही है अब मैं इस madam को क्यों vamp of the house मानता हूँ क्योंकि ये एक ऐसी contestant है कि भाई ये घर के अंदर में जितने लोग बुरे काम करते है उन सब को बुला करके फुसला करके बोलती है नहीं मेरा बच्चा तुम सही जा रहे हो उनको तमीज नहीं है तुमसे बात करने की हाँ यहाँ पे बेबिका को इतने बुरे तरह से support किया जा रहा है और शायद पूजा भट मैम को जो ही है समझ में आ चुका है कि किसके साथ रहना है किसके साथ नहीं रहना है किसके against खड़े होने है और किसके against खड़े होने पे हमें क्या मिलने वाला है इस बात से तो एगरी करता हूँ कि भाई फुकरा इंसान जो है वो रियल है वो ढखा हुआ नहीं है या फिर फिल्टर लगा करके नहीं आ रहा है जिसके वैसे मतलब वो वो सारी चीज़ें नहीं करेगा जो चीज़ें मना है समाज एकसेप्ट नहीं करती भाई वही निकलेग भूज थे कि ठीक है next अबुचे जो ऺ्यू करना होते जिसको फ॰िक है बेबिका जो किस्यानी बिली है जिसको जब कुछ नहीं मिलता तो खंबा ही नहीं भी नहीं तो जब भी खिसी आती है तो खिसी आ करके फुक्रा इंसान को पकड़ लेती है अभी क्या जब्रत थी कि तुम्हारा सब कुछ खातम हो चुका है तुम आप नॉमल हो चुके हो फिर से जाकर के बोलने की जड़त की शाना का हुआ गुखाता है और इस चीज़ को कहने के बाद जो वो रिपलाई करता है तो मैडम एक दमबुदक जाती है और यही चीज़ जाकर के मनीशा उसको बताती है कि तुमने वहाँ पे गलत बोला वो अच्छा खासा चुक चापता तुमने जाकर के उसको पोक किया उसके वज़से उसने ऐसा रियाक्शन दिया अब इस करके मेरे साथ क्यों नहीं दे रही है हसी आई गी ही बास वो जो चीज़ कह रहा है वो फैक्ट है कि एक बड़ी सी बुल्डोजर है तू एक मोटी सी सांड घूम रही है तो वह अगर कह रहा है तो वह सही कह रहा है जिसके वज़े से जो है किसी को भी हसी आ सकती है अब तो मोटा यह पतला को कुछ नहीं होता है यह हर किसी को पता है यह मुझे भी पता आपको भी पता है लेकिन जब इनसान उसके अंदर का गंदा निकलता है ना तो फिर उसके बाद से कुछ भी बोलो ना मज़ा आता है जब कोई उसको जब कोईısके ओपनेंट को जो है डांट रहा होता है जब उसको सुना रहा होता है कटी रहती है पागल चुड़ा ये डो है जिसको घर के अंधर में तब तक रखा जाएगा जब तक ये मसाला देते रहेंगे, जिस दिन इनका मसाला खतम, ये बंदी आउट, और अगर नहीं भी आउट हुई, तो इसको टॉप 3 तक खीच करके लेकर जाएंगे, और उसके बास से विनर किसी और को ही बनाने वाले, ये इस मैडम को शायद नहीं पता है, ये फिर पता भी होगा, इनको बस अपना जो हर अफती का पे मिलता है, उसको बढ़ाते रहना और एक अच्छा आमाउंट बनाना है, इस वैसे ये टिकी भी है exactly जो मेरा observation है, वो यही है और तुम सब के सब ना boss जो ट्विटर पे जाकर के बतिया रहे हो कि भाई, वो सबसे ज़ादा well settled है उसके पास में एक proper career है उसको कोई tension नहीं है, बूल करके सारे घर वाले जल रहे है, सलमान खान को भी जलना चाहिए उसका भी तो career fix ही नहीं है ना मतलब बिग बॉस मिले ना मिले आगले फिल में एट हो ना हो सारे चूती है लोगो क्या बे मतलब अगर वो सची में इतनी सेटल्ड है तो फिर आई क्यू है बिग बॉस में फेम लेने के लिए अपने डॉक्टरी में खुश रहती अपने बाबागीरी में खुश रहती मा कसम सबसे बड़ी पाखंडी बाबा अफ दा हाउस ही है मतलब स्वामी ओं को भी क्रॉस कर देगी जब इसको बला जाता है बाबा का रूप लेकर कर जाती है आपको अपना ये सभाव बदलना चीए पहले तुम बदलो मैं इतना क्यों जिल्दर हूं इस पे So that's it from my side That was my observation and this was the discussion ऐसे odd discussion, gossips और reviews के लिए जो चालब को subscribe करो मिलता हूं नेक्स वीडियो में अब तक के लिए स्वास्तर हो, मस्तर हो, सबर्दास्तर हो